हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु माई चैनल तो गाईस आज मैं आप लोगों को कुछी इस टाइब से ब्लाइक एंड सिल्वर टॉन इफेक्ट फॉट एडिटिंग सिखाने वलाऊं लाऊं लाइटरूम आपलिकेसं की सायता से और भी बहुत असान तरीके से तो गाईस इस एडि इडिटिंग्स रिलेटेड वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच वा है ओकी गाईस तो चलिए एडिटिंग स्टार्ट करते हैं सु गाईस सबसे पहले हम अपनी लाइटरूम आपलिकेसं अपेन हो जाने के बाद पलस के सायन पे किलिक करेंगे अपनी गैलरी छे एक फोटो एडि कर लेंगे जिस फोटो को हमें एडिटिंग करनी है जैसे मैं अपनी गैलरी पे आ गया हूँ यहांसे खोई भी एक photo को लेता हूँ जैसे मैं इसवाले photo को लेता हूँ and add पर click कर देंगे friends हमारी photo light room में आड हो चुगी है all photos पर click करेंगे and यहां पर है हमारी photo इस पर click करेंगे so guys हमारी photo light room में ओपन हो चुगी and editing के लपस न आ चुगी है सबसे फ़र्ष्ट में जाते हैं कलर टूल फिस वाल ऐकन पर यहां पर किलिक करेंगे और यहांसे टेंपराइचर की वाल्यू को इंक्रीज करेंगे तो गाइच टेंपराइचर की वाल्यू को इंक्रीज करेंगे तो गैस् वाइबरेंस की वैलु को यहास करेंगे हम प्लस 10 आंड अन्ट जाते हैं Mixed Tool पे इस वाला आकेन पर यहाँ पर किलिक करेंगे आझ यहाँ से जाएंगे हम औरंज के लरफे and औरंज के लरफें आने के बाद यहाँ से इसकी saturation की value को हम थोड़ा सा minus करेंगे ताकि जो हमारी skin tone है वो सहीर है तो इसे रखते हैं minus 10 यहां से इसकी luminance की value को increase करेंगे ताकि जो हमारी skin tone है वो थोड़ा और bright लगए तो इसकी value को यहां से करेंगे हम plus 21 एंड नेक्स जाते हैं yellow color फे यहां से इसकी saturation की value को करेंगे हम minus and red यहां से इसकी luminance की value को हम थोड़ा सा increase करेंगे तो guys इसकी luminance की value को यहां से करेंगे हम plus 20 and next जाते हैं green color फे and green color मा यहां से इसकी hue की value को कर देंगे हम minus and red यहां से इसकी saturation की value को भी करेंगे minus and red यहांसे इसकी luminance की value को हम थोड़ा सा minus करेंगे ठीक है तो इसकी luminance की value को यहांस करेंगे हम minus 10 and next जाते हैं cyan color फे and cyan color मायने का बद यहांसे इसकी saturation की value को करेंगे हम minus 100 and यहांसे इसकी luminance की value को हम थोड़ा सा increase करेंगे तो guys इसकी value को यहांस करेंगे हम प्लस 14 और नेक्स जाते हैं blue color पे और blue color में आने कब यहां से इसकी saturation की value को कर देंगे हम minus 100 और यहां से इसकी luminance की value को भी minus करेंगे तो इसकी luminance की value को यहां से करेंगे हम minus 21 और नेक्स जाते है purple color पे और purple color में आने कब यहां से इसकी भी saturation की value को कर देंगे हम minus and red and उपर से कर देंगे done and next जाते हैं grading का option पे इस वाल icon पे यहाँ पर click करेंगे and यहाँ से जाएंगे हम third all option पे जो की है highlights का option इस पे हम click करेंगे and अपनी finger की सहता से finger को slide करते विए इसकी hue and saturation को हम अपनी photo में perfect रूप से मिलाएंगे ठीक है तो guys इसकी hue है 224 and saturation है 36 and यहाँ से इसकी luminance की value को हम थोड़ा से increase करेंगे तो इसकी luminance की value को यहाँस करेंगे हम plus 12 and यहाँ से blending की value को भी increase करेंगे तो blending की value को यहाँस करेंगे हम plus 85 and यहाँ से violence की value को भी increase कर देंगे तो guys balance की value को यांस करेंगे हम plus 71 and उपर से कर देंगे done and next जाते हैं light का option पर इस वाल icon पर यहाँ पर click करेंगे and यहाँ से contrast की value को हम थोड़ा से increase करेंगे ठीक है तो इसकी value को यांस करेंगे आम plus 10 and यहाँ highlights की value को हम थोड़ा सा माइनस करेंगे तो गाइस highlights की value को यांस करेंगे हम माइनस 21 और यहां से black की value को भी हम थोड़ा सा माइनस कर देंगे तो गाइस blacks की value को यांस करेंगे हम माइनस 10 तो guys जो हमारी photo है वो काफी अच्छी editing हो चुगी लेकिन इसे हम और better बनाएंगे तो इसके लिए जाएंगे हम effect को option पर इस वाल आइकन पर यहां पर click करेंगे और यहां से clarity की value को increase करेंगे ठीक है तो clarity की value को अपने photo के quality के इसाब सब बढ़ानी है तो मैं इसे रखता हूँ 25 और यहां से dh की value को भी increase करेंगे ताकि जो हमारी photo है उसमें हमें HDR effect देखने को मिले तो इसकी value को आंसर करेंगे हम plus 10 और यहां से विनेट की value को हम minus की हो लेगी जाएंगे तो अविनेट की value को आंसर करेंगे हम minus 34 और यहां से meat font की value को भी हम थोड़ा सा decrease करेंगे तो meet font की value को या answer करेंगे हम 34 और यहां से feather की value को हम थोड़ा से increase करेंगे तो guys feather की value को या answer करेंगे हम plus 64 अब इस photo को हम smooth करेंगे ठीक है तो उसके लिए जाएंगे हम detail option पर इस वाला icon पर यहां पर click करेंगे और यहां से सार्फेनिंग की value को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे ताकि जो हमारी photo की signing है और थोड़ा और ज्यादा लगए तो इससे रखते हैं 15 और यहां से noise reduction की value को increase करेंगे ताकि जो हमारी photo है और फटे नहीं smooth रहा ठीक है तो इससे रखते हैं 21 और यहां पर है color noise reduction और इसकी भी value को यहां से हम थोड़ा से बढ़ाएंगे ताकि जो हमारी photo है और परफेक्ट रूप से smooth लगए ठीक है तो इससे रखते हैं 15 तो guys हमारी photo finally editing हो चुगी है तो आप देख सकते हैं before हमारी photo ऐसी थी and after कुछ इस step से तो guys आप लोगो zoom करके दिखा देता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं हमारी photo काफी अच्छी editing हो चुगी अगर guys आप लोगो यह editing पसंद आई तो प्लीज आर वीडियो को like किजेगा and comment जरूर किजेगा दू guys इस photo को save करने के लिए आमे share को option पे click करना है and recept device फे click कर देंगे हमारी photo save हो जाएगी तो guys मिलते हैं नेक्छ वीडियो में beast of luck